हेलो एंड वेलकम तू चानक के आईएस एकेडमी आज हम एमसी क्यूज के माद्यम से इंडियन पॉलिटी को समझने का फ्यास करेंगे और यह एमसी क्यूज हमारे आने वाले परी के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं तो चलिए हम पहला एमसी क्यों दिखते हैं जो किये कंसीडर दा फॉल्वाइं इसमें सबसे पहला ओप्शन दिया गया है राइट टू एजूकेशन मतलब सिख्शय गदिकार दूसरा आप्शन है राइट तो एक्कोल एक्सेस टू पब्लीक सर्वेस मतलब जन सेवां तक एक्कोल एक्सेस आधिकार और तीसरा हो जाता है राइट टू फूड मतलब बोजन काधिकार और अमारा कुश्चन कहता है कि which of the above is our human rights या human rights under universal declaration of human rights मतलब उपर दिये गए विकल्पों मैंसे कौन सा मानावदिकार या जो universal declaration है मानावदिकारों का उसके अंतर रधाता है और हमार यहां पर विकल्प है पहला विकल्प है one only, दूछरा है one and two only, तीसरा है three only और चौथा है one, two and three तो अगर हम इस question को देखें, इसमें क्या वो लगे, human rights और UDHR के अंदर आने वाले human rights तो अगर हम इस question के बिकल्प को एक एक करके देखें तो right to education, तो basic right में होता है, भारत में भी यह fundamental right है दूसरा देखे, right to equal access to public service, अगर हम किसी भी democracy की बात करें, तो democracy में होता क्या है, एक democracy में, जो government form होती है, वो कौन करता है, लोगों के थूरू होती है, या तो direct democracy हो सकती है, या indirect democracy होती है, तो इसी मात्ति हम से कहलगा, public का participation बढ़ा, और यही तो अधिकार हो जाएगा, यही इसी भी basic ही right है, तो अगर हम नहीं भी जानते कि UDHR क्या है, फिर भी हम इसका answer दे सकते हैं, कि तीनों ही UDHR या human rights में आने चाहिए, तो answer क्या होना चाहिए, डी, चलिए, अब हम आगे देखे, answer भी देख लेते कि answer है क्या, इसका answer ही है, इसका answer ही है, तो आपने पहले ह इसमें total 30 article है, उनहीं 30 article में तेन के बारे हम discuss करेंगे, सबसे पहला है article 21, article 21 कहता है कि everyone has the right to take part in government office country, अपने देश की सरकार हैं भागने कादिगार हर किसी के पास होगा, उसी का अगर हम सब पार देखें तो कहता है, everyone has the right of equal access to public service in his country, तो यही जो अदिकार है, यही हमारा option थ तो मतलब एक option थो ठीक हो गया, दूसरा देखें, article 25, article 25 बात करता है, everyone has the right to standard of living, adequate for the health and well being of himself, of and of his family, including food, तो अगर हम बात करेंगे अपने तीसरी बतल की, तो हो था right to food, वो भी सही हो जाता है, इसके बाद अगर हम बात करता है, article 26 के बारे मां, तो article 26 बोलता है, everyone has the right to education, और यह हमारा दूसरा बिकल था, तो मतलब अगर हम देखें, तो हमारा answer हो जाएगा D, और तीन बिकल सही हो, चलिए अब हम अगले question की तरफ बढ़ते है, अगला question क्या है हमारा, अगला question कहता है कि, the authorization for the withdrawal of fund from the consolidated fund of India must come from, मतलब जो consolidated fund है India का, उसमें जो भी fund बाहर लेना है, उसक किसका authorization यरूरी होता है, बिकलब A कहता है, the president of India, बिकलब B कहता है, the parliament of India, बिकलब C कहता है, the prime minister of India, और बिकलब D कहता है, the union finance minister, चलिए, हम इसका answer देख लेता है, इसका answer है, answer B, अगर हम explanation की बात करें, तो भारत के सम्विधान का जो article 283 है, वह इसमें बात कर, और हो क्या ब and money is credited to the public account, किसके पास होगी है, Consolated Fund of India and the contingency fund of India, the payment of money into such fund, the withdrawal of money, there from the custody of public monies, other than, किसके कौन से समनी आएंगे, बूस credit to such fund, received by on behalf of the government of India, their payment into the public account of India and the withdrawal of monies from such account and all other matters connected with Ancillary to matters aforesaid, साल भी regulated by law made by parliament, मतलब, अगर हम इसको बिलको सीज़े तरीके सा समझ नहीं को सस्कारें, कि जो Consolated Fund है और Contagency Fund है, उसमें जितने भी payment आते हैं, उनको अगर निकाला है उसमें से, तो किसकी ज़रुरत पड़ेगी, एक Parliament के द्वारा बनाए है कानून, उसके माध् इसके प्रेसिदेंट वानाए है लेकिन ऑथराइजेशन किसका रूरी है यह ज़रूर है पारियमेंट का, तो हमारा आंसर हो जाएगा है आंसर भी, पारियमेंट ऑफ इंडिया, चलिए तीसर कोश्चन की तरफ बारते हैं, तीसर कोश्चन कहता है हमारा, आल रेमेन्यूस रेसिपड वाइद यूनियन गवर्मेंट वाइब ऑफ टैक्सिस और अधर रेसेप्ट वर दगणक्ट ऑफ गवर्मेंट विजिंस, मतलब जितनी फंड मिलते हैं, जितनी रेसिपड प्राप होती हैं, वो किसमें जाती हैं, यहां पे हमारे उप्शन है, पहला उप्शन है अगर हम बात करें कि इसका आंसर क्या हो सकता है, तो चलिए हम आंसर की तरफ बढ़ते हैं, और जान लेते हैं कि इसका आंसर होगा, इसका आंसर होगा, आंसर सी, आर्टिकल 266 यहां पे बात करता है, Consolidated Fund of India के वारे में, और इसमें ही जो 266 A है वो बात करता है, पब्लिक मतलब लोक लेखा के वारे में, और यह दोनों बताते हैं कि जितने भी इसके प्रोविजन्स हैं, आर्टिकल 267 या 266 जहां पे 267 बात करेगा, इसके जितने भी रिस्पेक्ट, उसमें सारे रिबेंदी उसे रिचिप्ट वाइड गवर्मेंट अफ इंडिया, और लॉन्स गलिए भी इसका प्रेशरी जहां आका बीजन्स का ओणिए यहां यहां प्रेश्ट गवर्मेंट वाइड देन सेंडिया और लोन का इसको अनुद। आज नाम का इसको याद रहें बेस और ब्ली मेंट एडवान्स, आप अर अधर मनीे रिसीप्ट वाइड वाइड गवर् तो मतलब यह कहां जाएंगे सारे वेवैनी हो या ट्रेजरी विल्स के थ्रू आया हो या वेजन मेंस अडवांस हो यह सब कहां जाएंगे जाएंगे Consolidated Fund of India तो यहां पर हमारा आंसर हो जाएगा Option C Consolidated Fund of India चलिए अब अगले कुशन के तरफ बढ़ते हैं Q4 यह कहता है कि वन अनुब यूनियन बजर्ट इसनौट पास्ट वाहिती लोकसभा फट विल्स कहां एंगे 1st option लिए बजर्ट इसमौदीफिए अन्रेजर्ट रिप्रेजिए अगें और जिए नहीं पास होता कि तो मतलब गवर्मेंट के पास लोगसावा में माज़ॉरिटी नहीं बजई तो इस condition में constitution क्या कहता है कि जब government के पास looks of majority ना हो तो government को dissolve कर दिया जाएगा तो इसमें होगा क्या मतलब prime minister ही resign कर देगा prime minister पे no confidence motion चल लाएगा सी ही प्रिक्रिया हो जाएगा कि मतलब उसी के लगभख रावर की चीज होगी अगर budget पास नहीं पाता तो क्या करें यह resign कर देगा और जानके हम जानते हैं कि प्रैम मिनिस्टर कर रेजिगनेशन होता है वो council of ministers का भी रेजिगनेशन होता है क्योंकि वो उसी के द्वारा नियुक्त किये जाता है नियुक्त जाता है यहां यह जियान अजबूरी होए कि भारत के सम्मीदान में कहीं भी budget में जाना है बज़ट के लिए क्या एंगा है annual financial statement वारिका कहता है In case if a policy statement like annual budget is not passed by the law sofa then it is equivalent to losing vote of confidence युष ही के बरावर है जिस तरीके से बोट फॉन्पिदेंस की दूर्ज हो जाता है अगर मैजॉर्टी होती तो आराम से पास हो जाता है लेकिन हुआ क्या वो नहीं पास हुआ तो मतलब आपके पाथ अब कॉन्फिदेंस नहीं बचा उसका जोगसभा का और इसमें होगा क्या प्राइम मिनिस्टर सुट रहे हैं भीकल्ब गया दुम रहरा सही अंसर हो जाया हूए हम अगले कोशिके तरफ बढ़ते हैं हो देख लेक अगला कॉश्किं सिंर गुदे अगला कॉश्किलचा या अंडर गॉस्टिशन की निए वक्शिवा सियंटिशन भेट ऐन दीचा बडाउंस सक्षिशन की itself शरे शीर 2020 ह पास्ट ऑप्शन गोलते है तो अवाइट बागी सारे फंडामेंटल ड्यूटी में आते हैं तो चलिए हम बात कर लेते हैं जरासी यहां पें फंडामेंटल ड्यूटी के बारे में तो भारत का रिमूर सम्मिजान था मतलब 1234 चाहस मैं जो लापूतिया घ्याता 10 fundamental duties एड़ी गई थी जो नीचे दिव ही है आपके PDF हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं वीडियो के आने के साथ ही PDF भी वहाँ पर डाल दी जाएगे तो ये 10 fundamental duties थी जब 42nd Constitution amendment हुआ तब उसके बाद क्या हुआ 86 संविधान संसोधन अधिनियम 2002 से एक ग्यार भी भी जोड़ती गए और वो fundamental duties थी तो प्रवाइड अपॉश्यटी पोर एडूकेशन तो चिल्डरन बिविन 6-14 तो ये ग्यार भी थी और जिसको 86 संविधान संसोधन अधिनियम 2002 के लारा एड किया गया था तो यहां आपने जान लिया कि जो हमारी fundamental duties हैं उसमें कहीं भी पॉब्लिक एलेक्शन में बोर्ट करने की duty हमारे नहीं है तो यहां पर आंसर हो गया हमारा तो चलिए यहां पर हम इस वीडियो को समाप्त करते हैं आगे ऐसे ही नए-नए questions और subject के बारे में जानने के लिए आप हमसे जोड़े रहें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को राइक करें जादा से जादा से शेयर करें धन्यवाद दोंट फोगेट तो लाइक शेर और सब्सक्राइब दो आर चैनल और प्रेस्ट बेल आइकन तो नेवर मिस अप्डेट